हेलो स्टूडेंट, मैं Sandeep Kumar Meena. आज हम M.Sc थर्ड सेमेस्टर के पेपर सेकंड की यूनिट फर्स्ट के टॉपिक अपर लिमिट टोपोलॉजी के बारे में पढ़ेंगे। पिछली क्लास में मैंने आपको लोअर लिमिट टोपोलॉजी के बारे में पढ़ाया, आज हम अपर लिमिट टोपोलॉजी के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले definition. Let R be the set of all real numbers and let T be the family of subset of R consisting phi and all subset G of R having the property that for each small x belongs to G there exists a left half open interval. Left half open interval के लिए hx such that x belongs to hx subset of G, then T is a topology for R called the upper limit topology. तो इसमें क्या लेते हैं, लेफ्ट हाफ ओपन इंटरवल। तो लेफ्ट साइड से इंटरवल क्या है, ओपन है, जबकि राइट, जबकि जो लोअर लिमिट टोपोलॉजी होती है उसमें क्या लेते हैं, राइट साइड से इंटरवल क्या होता है, left right right open interval लेते हैं, उसमें राइट साइड से इंटरवल ओपन होता है, जबकि लेफ्ट साइड से इंटरवल उसमें क्या होता है, क्लोज होता है। जबकि अपर लिमिट टोपोलॉजी में क्या लेते हैं, लेफ्ट साइड से जो इंटरवल होता है वो क्या होता है, ओपन होता है, और राइट साइड से इंटरवल क्या होता है, क्लोज होता है। तो जिस प्रकार से लोअर लिमिट टोपोलॉजी को टोपोलॉजी प्रूव किया था, उसी प्रकार अपर लिमिट टोपोलॉजी को भी आप टोपोलॉजी प्रूव कर सकते हैं। वही टोपोलॉजी की तीनों कंडीशन को क्या करना पड़ेगा, आपको सेटिस्फाई कराना पड़ेगा। इसके बाद अगली टोपोलॉजी है left ray topology for R. तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन के बारे में पढ़ेंगे। For each small a belongs to capital R define L A. इसको किससे डिनोट करते हैं, लेफ्ट रे टोपोलॉजी को एल ए से। एल ए बराबर एक सेट है x belongs to R such that x less than a to be an open left ray of real numbers. तो the point non empty set किसका लिया है, रियल नंबर का। तो the point A is called, तो एक्स लेस देन ए है तो इसका मतलब कि इंटरवल क्या है, माइनस इन्फिनिटी से ए। ए पॉइंट पे भी क्या आएगा, ओपन आएगा, चूँकि लेस देन है और इक्वल आए तो पॉइंट ए क्या होता है उसमें इंक्लूड नहीं होता। अगर इक्वलिटी का साइन आ जाता है तो उसमें इंक्लूड होता है। तो the point A is called the right end point of L A. तो let T consist of all possible left ray together with phi and R, then T is a topology for R called the left ray topology. To verify that T is a topology for R, तो लेफ्ट रे टोपोलॉजी को भी हमें क्या प्रूव करना है, टोपोलॉजी प्रूव करना है। तो इसके लिए टोपोलॉजी की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई करानी पड़ेगी। तो पहली कंडीशन डेफिनेशन से, तो डेफिनेशन से ऑब्वियसली प्रूफ हो रहा है phi belongs to T and R belongs to T. तो पहली कंडीशन क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। इसके बाद सेकंड कंडीशन है let L A and L B belongs to T. तो एक सी होगा वो मिनिमम होगा किसका, ए और बी का। तो देन एल ए और एल बी का intersection ले तो एक पॉइंट प्राप्त होगा। तो लेफ्ट रे में क्या माना उसको, एल सी माना belongs to T. Further L A intersection R, तो एल ए क्या है, x less than a, minus infinity से और आर क्या है, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। तो क्या आएगा इसका intersection दोनों का मिनिमम आता है, जो कॉमन पॉइंट होता है वही आता है, कॉमन इंटरवल आएगा तो कॉमन इंटरवल क्या होगा, L A, L intersection phi phi, R intersection phi phi. तो ये सब किसमें बिलोंग कर रहे हैं, टी में। तो टी टू कंडीशन भी क्या होती है यहाँ पे, सेटिस्फाई होती है। इसके बाद T, T three condition, let C be any arbitrary collection of member of T. T के जो मेंबर है उनका कलेक्शन किसके बराबर माना, सी के। If R belongs to C then union of C बराबर आर, तो आर बिलोंग्स टू किसमें, टी में से। If C consist open ray only, तो इफ सी बराबर हमने लिया एक L lambda such that lambda belongs to arbitrary set subset of R, तो क्या किया इसको स्टैंडर्ड रूप में डिफाइन करते हैं। इसमें दो केस हो गए इसमें, if arbitrary set is not bounded above then supremum of arbitrary set बराबर क्या होगा, इन्फिनिटी। चूंकि एल ए को डिफाइन किया था एक्स लेस देन ए तो माइनस इन्फिनिटी से ए तक, तो लेकिन बाउंडेड नहीं है तो कहाँ तक जाएगा, लास्ट इन्फिनिटी तक जाएगा। तो सुप्रीमम क्या प्राप्त हुआ, इन्फिनिटी प्राप्त हुआ। तो imply that union of L lambda such that lambda belongs to arbitrary set बराबर किसके प्राप्त होगा, माइनस इन्फिनिटी से क्या जा रहा है, प्लस इन्फिनिटी, तो बराबर किसको होगा, आर के। और चूंकि आर बिलोंग्स टू किसमें, टी में, तो क्या प्राप्त हो गया, ये भी प्रूफ हो गया। और इसकी सेकंड कंडीशन क्या है, if arbitrary set is bounded above then तब सुप्रीमम ऑफ आर्बिट्री सेट बराबर कुछ मान प्राप्त होगा, उसको हमने क्या माना, यू, और यू किस पे प्राप्त हो रहा है, एक स्ट्रेट लाइन पे प्राप्त हो रहा है, तो you belong to किस में, आर में, तो एग्जिस्ट करेगा। तो so that union of particular case ले रहे हैं L lambda such that lambda belongs to arbitrary set बराबर L U, L U belongs to T. तो टी थ्री कंडीशन भी क्या हो रही है यहाँ पे, सेटिस्फाई हो रही है। तो किसी टोपोलॉजी के लिए टी वन, टी टू और टी थ्री तीनों कंडीशन क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। तो ये क्या हो गई, T is a topology for R. इसके बाद अगला Topic है हमारा coarser and finer topologies. Coarser topology किसे कहते हैं, फाइनर टोपोलॉजी किसे कहते हैं, ये देखें। तो डेफिनेशन इसके लिए दो टोपोलॉजी लेते हैं हमेशा, टी वन और T two. Let T1 and T2 be two topologies defined on X, तो the topology T1 is said to be coarser या weaker than the topology T2 if T1 contain T2. और यहाँ T1 क्या कहलाएगी, कोर्सर या वीकर टोपोलॉजी कहलाती है, T2 फाइनर टोपोलॉजी कहलाती है। तो that is every T1 open set is also T2 open. तो इसके बाद अगला Topic है हमारा not comparable topologies, comparable topologies, equal और सेम टोपोलॉजी। तो विभिन्न प्रकार की टोपोलॉजी के बारे में पढ़ेंगे। तो not comparable topologies, तो दो टोपोलॉजी लेते हैं। If T one and T two are two topologies on X such that T one does not contain T two and T two not does not contain T one, then तो T one not contain T two and T two not contain T one, then T one and T two are said to be not comparable. अगर टी वन कंटेन नहीं कर रहा किसमें, टी टू में, टी टू कंटेन नहीं कर रहा किसमें, टी वन में, तो then T one and T two are क्या कहलाएंगे, नॉट कंपेरेबल कहलाएंगे। कंपेरेबल टोपोलॉजी कहलाएगी अगर टी वन कंटेन कर रहा हो टी टू में, टी टू कंटेन कर रहा हो टी वन में। तो the topology T one and T two on set X are said to be comparable कहलाएगी if either T one contain T two और टी टू कंटेन टी वन, या T one subset of T two और T two subset of T one. तो ये क्या कहलाएगी, कंपेरेबल टोपोलॉजीज कहलाएगी। इक्वल या सेम टोपोलॉजी किस कहेंगे, two topology T one and T two are said to be equal और या सेम टोपोलॉजी कहलाएगी if T one and T two contain the same open set. T one और टी टू दोनों किसमें कंटेन करें, सेम ओपन सेट में, तो दोनों टोपोलॉजी क्या कहलाएगी, इक्वल या सेम टोपोलॉजी कहलाती है। अब इन टोपोलॉजी की जो डेफिनेशन है उन्हें एक एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के द्वारा समझ सकते हैं। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, find three mutually non comparable topologies for the set X. X में सेट में तीन एलिमेंट है A comma B comma C. तो लेट टी वन बराबर फाई ए और एक्स, टी टू में लिया हमने फाई बी एक्स, तीन एलिमेंट लिए, और टी थ्री में टी थ्री टोपोलॉजी में तीन एलिमेंट लिए फाई सी और एक्स। तो then the topology T one, T two and T three, इनको देखने पर क्या प्रूफ हो रहा है कि म्यूचुअली नॉन कंपेरेबल है। T one not contain T two, T two not contain T three और T three not contain T one. तो सेकंड कंडीशन ले इस एग्जांपल की, लेट एक्स बराबर हमने सेट ले लिया तीन एलिमेंट का ए बी और सी, तो टी वन टोपोलॉजी ली। इसके बाद हमने टी टू टोपोलॉजी ली, टी टू टोपोलॉजी क्या ली, phi A, A B, A comma C and X और टी थ्री टोपोलॉजी। तो then T one, T two, T three तीनों क्या है, टोपोलॉजी है, किसके लिए, एक्स के लिए। तो यहाँ पे टी टू, टी वन है फाई ए एक्स और टी टू में टी वन के जो भी एलिमेंट है, जो भी टोपोलॉजी का कहा जो भी सेट है, टी वन जो टोपोलॉजी है उसके जो भी एलिमेंट है वो टी टू में एग्जिस्ट कर रहे हैं, तथा उसके अलावा एक्स्ट्रा एलिमेंट भी है, तो टी टू क्या हो गया, फाइनर हो गई। T two is finer than T one और T one is coarser than T two. अर्थात टी वन क्या है, वीकर टोपोलॉजी है, जबकि टी टू फाइनर टोपोलॉजी है। तो the topologies T one and T three are not comparable since T one not contain T three and T three not contain T one. And similarly the topology T two and T three are not comparable. T two and T three भी क्या है, नॉट कंपेरेबल है। इससे एग्जाम्पल से हमें not comparable, comparable, coarser and finer topology के बारे में समझ में आ गया। इसके बाद अगला Topic है हमारा intersection and union of topologies. तो it is observed that the union of topologies for X is not necessarily a topology on X, however the intersection of any collection of topology for X is topology. तो दो टोपोलॉजी का अगर Union लें तो नॉट नेसेसरली है कि टोपोलॉजी ऑन एक्स होगी, और intersection लें दो टोपोलॉजी का तो टोपोलॉजी, तो हाउएवर जबकि दो टोपोलॉजी का intersection लें तो फोर एक्स इज वो टोपोलॉजी होगा। तो ये प्रूव करना है। तो इसको एक एग्जांपल है और इससे समझ सकते हैं। तो so that the union of two topology for a set X is not necessarily a topology for X. तो लेट एक एग्जांपल लेते हैं, एक्स एक एक्स एक क्या लेते हैं, सेट लेते हैं, उसमें तीन एलिमेंट है A comma B comma C, उसके लिए दो टोपोलॉजी लेते हैं, एक तो टी वन और एक टी टू। तो टी वन टोपोलॉजी ली, उसमें एलिमेंट है phi comma A comma X and T two में लिया फाई बी और X, B two topology on X. तो then T one union T two, T one union T two लिया तो क्या आएगा, सेट आएगा phi comma A comma B comma X. तो इसमें T T one union T two एक नई टोपोलॉजी है, उसमें टोपोलॉजी की तीनों कंडीशन क्या होनी चाहिए, सेटिस्फाई होनी चाहिए। अगर तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी तो हम कह देंगे कि T one union T two क्या है, टोपोलॉजी है। तो पहली कंडीशन तो ऑब्वियसली इसमें क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है। तो हम ए और बी का Union लें तो ए, ए, ए लिए, अब A belongs to T one union T two, B belongs to T one union T two, तो इनका Union में किसमें बिलोंग्स होना चाहिए, T one union T two में होना चाहिए। तो दोनों का Union लिया तो हमें, हमें एक एलिमेंट प्राप्त हुआ, ए कॉमा बी सेट प्राप्त होता है। ए कॉमा बी क्या प्राप्त होता है, सेट प्राप्त हुआ। तो does not belongs to T one union T two, तो does not belongs to T one union T two, तो implied that T one union T two is not a topology for X. तो T one union T two क्या नहीं है, टोपोलॉजी नहीं है। तो ये हमने ऑब्जर्व किया कि दोनों दो टोपोलॉजी लें और दोनों का Union लें तो not necessarily a topology on X, आवश्यक नहीं कि वो टोपोलॉजी हो, ये प्रूफ हो गया। इसके बाद है intersection के लिए प्रूफ करना है, उसे इस थ्योरम से समझ सकते हैं। If T one and T two be two topology on a non empty set X, then so that T one intersection T two is also a topology on X. तो इसका प्रूफ करना है। तो टी वन और टी टू दो टोपोलॉजी है, तो उनके intersection को क्या प्रूव करना है आपको कि उनका intersection क्या है, टोपोलॉजी होता है। तो उसके लिए टोपोलॉजी की हमें तीनों कंडीशन क्या करनी पड़ेगी, सेटिस्फाई करानी पड़ेगी। तो पहली कंडीशन लेते हैं, since T one and T two are topology on X, तो we have phi comma X belongs to T one and phi comma X belongs to T two, तो imply that phi comma X belong to, इनका intersection ले लें तो T one intersection belongs to T two, तो T one intersection T two, तो T one intersection T two के लिए टोपोलॉजी की पहली कंडीशन क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। इसके बाद सेकंड कंडीशन देखते हैं, let G one comma G two belong to T one intersection T two, then G one comma G two belongs to T one and G one comma G two belongs to T two, तो इम्प्लाई डेट अब intersection लेंगे तो G one intersection G two belongs to T one and G one intersection G two belongs to T two, तो imply that G one intersection G two belongs to T one, and का मतलब होता है intersection और का मतलब होता है union, G T one intersection T two. तो दूसरी कंडीशन भी टोपोलॉजी क्या होगी, टी टू कंडीशन भी क्या होगी, सेटिस्फाई होगी। अब टी थ्री कंडीशन देखते हैं, लेट जी लैम्बडा पर्टिकुलर बात करते हैं पर्टिकुलर केस के लिए, तो G lambda belongs to T one intersection T two for all lambda belongs to arbitrary set where this symbol is an arbitrary set, तो then G lambda belongs to T one for all lambda belongs to arbitrary set. Equation number first नाम दे दिया। अब intersection है, intersection से क्या लिखोगे आप, एंड लिखोगे, तो G lambda belongs to T two for all lambda belongs to arbitrary set. Equation number second, since we know that T one and T two क्या दे रखे, टोपोलॉजी दे रखे, टी वन और टी टू टोपोलॉजी, तो टोपोलॉजी की तीनों कंडीशनों को सेटिस्फाई करती है। तीनों कंडीशन क्या होती है satisfy, phi belongs to T, ten X belongs to T, X कोई भी नॉन एम्प्टी सेट के बारे में बात कर रहे हैं, एक्स हो आर हो, तो बिलोंग्स टू किसमें होना चाहिए, टी में होना चाहिए। पहली कंडीशन होती है। दूसरी कंडीशन होती है दो एलिमेंट लें और दोनों एलिमेंटों का intersection लें तो अगला एलिमेंट, दो एलिमेंट हमने टोपोलॉजी में से लिए और दोनों का intersection लें तो अगला एलिमेंट भी किसमें आना चाहिए, उस टोपोलॉजी में आना चाहिए। और तीसरी कंडीशन ये होती है कि कोई पर्टिकुलर एलिमेंट हमने टोपोलॉजी में से लिया, जैसे G lambda belongs to T में लिया और उसको Union के रूप में लिखें, union of G lambda such that lambda belongs to कोई आर्बिट्री सेट है तो वो भी किसमें बिलोंग्स टू होना चाहिए, टी में होना चाहिए। तो इससे क्या कहते हैं कि टी टोपोलॉजी होगी अगर तीनों कंडीशन सेटिस्फाई करती है। तो तीस तो तीसरी कंडीशन को यूज ले रहे हैं यहाँ पे इक्वेशन नंबर फर्स्ट से, union of G lambda such that lambda belongs to arbitrary set belongs to किसमें होगा, टी वन में होगा। चूँकि सिंस, चूँकि भी बोलते हैं इसको, दो बिंदु ऊपर हो और एक नीचे हो तो चूँकि बोलते हैं, एक बिंदु ऊपर हो दो नीचे हो तो उसको इसलिए बोलते हैं। तो सिंस भी बोलते हैं यहाँ पे, यहाँ इंग्लिश में आप सिंस बोलोगे इसको और चूँकि को, और इसलिए को इंग्लिश में देयरफॉर बोलते हैं। तो since T one is a topology, T equation number तीन नाम दिया। इस प्रकार इक्वेशन टू को लेकर चलते हैं तो union of G lambda such that lambda belongs to arbitrary set belongs to T two, since T two A is a topology. Equation number four, तो इक्वेशन तीन और चार को दोनों का क्या लेते हैं हम, intersection लेते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड में तो एक क्या है, एक सेट है, वो तो सेम आ जाएगा, दोनों का intersection सेम सेम एलिमेंट है, उनका intersection सेम सेट का intersection लेते हैं तो वही प्राप्त होगा। तो union of G lambda such that lambda belong to arbitrary set belongs to T one intersection T two. तो Union के रूप में लिख दिया, किसी पर्टिकुलर के लिए बात की हमने, केस के लिए बात की और उसको Union के रूप में लिखा, बिलोंग्स टू किसमें आ गया, T one intersection T two. तो टी थ्री कंडीशन भी क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। तो T one T two T three condition किसके लिए सेटिस्फाई हो गई, T one intersection T two के लिए। तो therefore T one intersection T two is a topology on X. तो T one intersection T two क्या हो गई, टोपोलॉजी प्रूफ हो गई। तो मैंने आपको कहा था कि किन्हीं दो टोपोलॉजी का Union लें तो not necessarily on topology on X, वो टोपोलॉजी हो आवश्यक नहीं है, तो उसको हमने एग्जाम्पल से प्रूव किया। और अगर दो टोपोलॉजी लें और उनका intersection लें तो वो क्या होती है, टोपोलॉजी ऑन एक्स के ऊपर टोपोलॉजी होती है। तो वो हमने थ्योरम के द्वारा प्रूव किया। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज मैंने आपको विभिन्न प्रकार की टोपोलॉजी के बारे में पढ़ाया, जैसे लेफ्ट राइट टोपोलॉजी के बारे में पढ़ाया। इससे पिछली क्लास में हमने lower limit lower limit topology के बारे में पढ़ाया, इसके बारे में पढ़ाया, कोसर टोपोलॉजी के बारे में पढ़ाया, फाइनाइट टोपोलॉजी के बारे में पढ़ाया, नॉट कंपेरेबल टोपोलॉजी के बारे में पढ़ाया, कंपेरेबल टोपोलॉजी क्या होती है उसके बारे में पढ़ाया, सेम और इक्वल टोपोलॉजी क्या होती है उसके बारे में पढ़ाया, तथा दो टोपोलॉजी का Union लें तो वो not necessarily topology on X, तो उसको एग्जाम्पल के द्वारा समझाया। और दो टोपोलॉजी का intersection लें तो वो क्या होती है, ये जो टोपोलॉजी ऑन एक्स होती है, उसको एक एक थ्योरम के द्वारा समझाया। तो इनको आप जब भी टाइम मिले आप स्वयं एक बार ज़रूर देखें और सॉल्व करें, जिससे आगामी क्लास में आपको जो भी पढ़ाया जाए वो बड़ी आसानी से समझ में आ सके। Thank you.